class study YouTube channel में आपका स्वागत है। तो Uttarakhand Police के लिए हमारे चैनल में एक सीरीज़ चल रही है जिसका आज पांचवा भाग है। जिसने इससे पहले चार भाग नहीं देखे हैं वो हमारी प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर वॉच कर ले। जो तो आज हमने कुछ ब्रिटिश कुमाऊं व्यवस्था के कुछ क्वेश्चन लिए हैं जो कि पेपर जो कि पेपर की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या है, ब्रिटिश कुमाऊं को अंग्रेज़ों ने किस प्रकार प्रकाशित प्रशासित किया था? गैर विनिमय गैर विनियमित क्षेत्र के रूप में, अगैर विनियमित क्षेत्र के रूप में, बगैर विनियमित क्षेत्र के रूप में या विनियमित क्षेत्र के रूप में। तो गैर विनियमित क्षेत्र में इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हमारा हो जाएगा गैर विनिमय गैर विनियमित क्षेत्र के रूप में। अब गैर विनियमित क्षेत्र क्या होता है? उस समय क्या होता था, जब ब्रिटिश कुमाऊं जब जब ब्रिटिश लोगों का कुमाऊं में शासन था, उस समय गैर विनिमय क्षेत्र मतलब नॉन रेगुलेटिंग ट्रीटी के रूप में प्रकाशित किया जाता था। जिसमें क्या होता था, उस समय बंगाल प्रेसिडेंट, जो बंगाल प्रेसिडेंट हुआ करती थी 1905 में, जो कि पूरे देश में लागू लागू थी, वह हमारे कुमाऊं में लागू नहीं थी। कुमाऊं में लागू इसलिए नहीं थी क्योंकि यहाँ की वो यहाँ की जनता काफ़ी भोली भाली थी। तो यहाँ पर उस समय जो भी अपने कमिश्नर हुआ करते थे, उन्होंने अपने ऊंचे पदाधिकारियों से बोला था कि यहाँ पर गैर विनिमय क्षेत्र के रूप में इसको लागू करने की हमें आ, मतलब लागू कर लागू करने की इच्छा प्रदान की जाए। तभी जो हमारे ब्रिटिश कुमाऊं अंग्रेज़ों के टाइम में गैर विनिमय क्षेत्र के रूप में प्रकाशित था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रेल ने राजस्व ग्रामवार सीमाओं का राजकीय अभिलेख कब किया था? 1823 में किया था या 1824 में किया था या 1825 में किया था या 1826 में किया था? तो ट्रेल ने जो पहला ग्रामवार, क्योंकि ट्रेल के टाइम में क्या हुआ था, जो यहाँ की जनता थी वो भूमि बंदोबस्त करवाना चाहती थी, ठीक है। भूमि बंदोबस्त इससे पहले भी हुआ था ई ई गार्डनर के टाइम में, लेकिन वह मतलब एक व्यवस्थित टाइप से बंदोबस्त नहीं किया गया था। लेकिन जो ट्रे ट्रेल के टाइम में बंदोबस्त हुआ था वो था अस्सी साला बंदोबस्त। तो उनके टाइम में, ट्रेल के टाइम में 1823 में अस्सी साला बंदोबस्त हुआ था, जो कि एक व्यवस्थित बंदोबस्त बंदोबस्त था। और ये किसकी मांग पर हुआ था? यह जनता की मांग पर हुआ था। ट्रेल ने अल्मोड़ा तथा पौड़ी जेल का निर्माण कब किया था? 1816 में, 1816 से 1821 में, 1817 से 1822 में, 1818 से या 1823 में, 1819 से 1824 में। तो ट्रेल ने कुमाऊं कुमाऊं जनपद में उस समय ब्रिटिश साम्राज्य के टाइम, जो जिस टाइम ब्रिटिश प्रशासनिक व्यवस्था कुमाऊं में चलती थी, उस समय ट्रेल एक काफ़ी कुशल कमिश्नर के रूप में जाने जाते थे। तो ट्रेल के टाइम में बहुत सारे काम हुए थे। उनके ही टाइम में ट्रेल ने अल्मोड़ा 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 और पौड़ी में दोनों जगह पर किसने करवाया था? अल्मोड़ा में करवाया था 1816 में और पौड़ी में करवाया था 1821 में। तो 1816 में पहले हुई थी, किसकी स्थापना हुई थी? जेल की हुई थी। ये क्वेश्चन अलग अलग टाइप से पूछे जाते हैं, तभी हम इन क्वेश्चनों में ज़्यादा फोकस कर रहे हैं कि ट्रेल ने अल्मोड़ा तथा पौड़ी जेल का निर्माण करवाया था। अल्मोड़ा का करवाया था 1816 में करवाया था, जिसको ट्रेल ने करवाया था, और पौड़ी में 1821 में करवाया था, जिसको किसने करवाया था? ट्रेल ने करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुमाऊं ने ट्रेल ने कुमाऊं को कितने परगनों में विभाजित किया था? तो ट्रेल ने कुमाऊं को कितने परगनों में विभाजित किया था, यह क्वेश्चन हमने पहले भी कराया है। तो ट्रेल ने कुमाऊं को 26 परगनों में व्यवस्थित किया था। ट्रेल ने अल्मोड़ा में देसी चिकित्सक की नियुक्ति कब की थी? तो ट्रेल ने अल्मोड़ा में देसी चिकित्सक की नियुक्ति की थी 1833 में, 1834 में, 1835 में या 1836 में। तो ट्रेल ने दे, देसी चिकित्सक की नियुक्ति की थी और कहाँ पर की थी? अल्मोड़ा में। पेपर में अलग अलग टाइप से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इनकी नियुक्ति कब की थी? 1833 में की थी। हमने एक क्वेश्चन से एक एक क्वेश्चन से ही दो से तीन क्वेश्चन लेने की कोशिश की है, जिससे आपको ज़्यादा से ज़्यादा समझ में आए। ट्रेल के सेवानिवृत्त हो जाने के बाद कुछ समय के लिए कुमाऊं कमिश्नर कौन बने थे? अब जितने भी हमारे कमिश्नर हैं उनका आपको क्रम याद रखना चाहिए, क्योंकि पेपर में कभी-कभी एग्जामिनर उनका क्रम पूछ देता है। तो मॉजले स्मिथ थे, या जॉर्ज गोवन थे, या लूसिंगटन थे, या बैटन थे। जब ट्रेल जब ट्रेल अपने ट्रेल 28 वर्षों तक उन्होंने क्या किया था? शासन किया था। ठीक है। जब ट्रेल ने 28 वर्षों के शासन के बाद जब वो सेवानिवृत्त हुए थे तो कुछ कुछ समय कुछ समय के लिए जो उनके नीचे जो काम करते थे कौन थे? मॉजले स्मिथ। मॉजले स्मिथ। उन्होंने ट्रेल के सेवानिवृत्त हो जाने के बाद उन्होंने कुमाऊं पर शासन किया था, कुछ समय के लिए किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश कुमाऊं के तीसरे कमिश्नर कौन थे? तो ब्रिटिश कुमाऊं के तीसरे कमिश्नर कौन थे? जैसा कि मैंने आपको ऊपर बताया कि आपको जितने भी कमिश्नर हैं उसको आप, उनको उनकी सीरीज आपको याद होना चाहिए कि कौन से नंबर पे कौन सा कमिश्नर है। तो ब्रिटिश कुमाऊं के तीसरे कमिश्नर के रूप में कौन जाने जाते हैं? वह जाने जाते हैं जॉर्ज गोवन। जॉर्ज गोवन जाने जाते हैं। और जॉर्ज जॉर्ज गोवन काफ़ी काफ़ी कुशल काफ़ी कुशल कमिश्नर थे, थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस कुमाऊं किस कुमाऊं कमिश्नर की मृत्यु उसके शासनकाल में हुई थी? लूसिंगटन, मॉजले स्मिथ, बैटन और जॉर्ज गोवन। तो वे कौन से कमिश्नर थे जिनके शासनकाल में उनकी मृत्यु हो गई थी? तो वे कौन थे? लूसिंगटन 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 थे। इन्हीं के कार्यकाल में नैनीताल को इन्हीं के कार्यकाल में नैनीताल को नगर पालिका बनाया गया था, नगर पालिका बनाया गया था। यह क्वेश्चन काफ़ी काफ़ी बार क्वेश्चन पेपर में पूछा जाता है कि किसके काल में नैनीताल को नगर पालिका बनाया गया था, तो वो कौन थे? लुसिंगटन थे। और लुसिंगटन ही पहले ऐसे कमिश्नर थे जो कि अपने शासनकाल में जिनकी मृत्यु हो गई थी। नैनीताल नगर पालिका एक्ट किसके शासनकाल में पारित हुआ था? तो अभी अभी मैंने बिल्कुल ऊपर आप, आपको बताया इसका आंसर, नैनीताल नगर पालिका एक्ट लुशिंगटन, इसका आंसर तो आपको पता ही है किनके शासनकाल में पारित किया गया था, लुशिंगटन के कब? 1842 में पारित किया गया था। जब 1842 में पारित किया जाएगा तो ये बनेगा कब? अठारह सौ अठारह, अठारह अठारह सौ तैंतालीस में नैनीताल नगर पालिका की स्थापना हो गई थी। किसकी अध्यक्षता में अल्मोड़ा में मार्च 1848 में डिस्पेंसरी कमेटी का गठन हुआ था? लुशिंगटन के, मॉजले स्मिथ, वैटन या जॉर्ज गो, गोवन। तो किनकी अध्यक्षता में डिस्पेंसरी कमेटी का गठन हुआ था, जो कि कब हुआ था? मार्च 1848 में डिस्पेंसरी कमेटी का गठन हुआ था और वह हुआ था लुसिंगटन की अध्यक्षता में। लुसिंगटन जब कमिश्नर थे तो वे काफ़ी अच्छे अच्छे काम करके गए, जो जिनको आज भी याद किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिल साइड सेफ्टी कमेटी का गठन कब हुआ था? तो हिल साइड सेफ्टी कमेटी का गठन अठारह सौ सड़सठ में हुआ था हुआ था अठारह सौ अड़तालीस में हुआ था हुआ था अठारह सौ सिक्सटी नाइन में हुआ था या अठारह सौ सत्तर में हुआ था। तो हिल साइड सेफ्टी कमेटी का गठन हुआ था अठारह सौ अठारह सौ सैंतीस में हुआ था। और उस समय कमिश्नर हमारे कौन हुआ करते थे? उस समय हमारे कमिश्नर हुआ करते थे ट्रेल। ट्रेल ट्रेल के टाइम में ही कुमाऊं में काफ़ी भूस्खलन आए थे, इसलिए उन्होंने नैनीताल नैनीताल को देखते हुए उन्होंने हिल साइड सेफ्टी कमेटी की स्थापना की थी। कुमाऊं कमिश्नरी कार्यकाल अल्मोड़ा से नैनीताल स्थानांतरण किसके शासनकाल में हुआ था? बैटन के, लुसिंगटन के, मौजले के या मौजले स्मिथ के या जॉर्ज गोवन के। तो कुमाऊं कमिश्नरी कार्यालय अल्मोड़ा से अल्मोड़ा से नैनीताल में स्थानांतरित कर दिया गया था, वो हुआ था बैटन के काल में। वन विभाग के पहले कंजर्वेटर कौन थे? रैमजे थे, लुसिंगटन थे, मौजले स्मिथ थे या जॉर्ज गोवन थे। तो वन विभाग के पहले कंजर्वेटर क्या कौन थे? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहले कंजर्वेटर कौन थे? वह थे रैमजे। रैमजे। और रैमजे को रैमजे को कुमाऊं का, अच्छा आप ये बताइए, कुमाऊं का बेताज बादशाह, कुमाऊं का बेताज बादशाह किस कमिश्नर को कहते थे? किस कमिश्नर को कहते थे? इसका आंसर आप कमेंट में देना जिसको भी आता हो। नैनीताल को स्कूली शिक्षा के केंद्र के रूप में किसने विकसित किया था? हेनरी रैमजे ने, लूसिंगटन ने, मॉजले स्मिथ ने या जॉर्ज गोवन ने? तो नैनीताल को स्कूली शिक्षा के रूप में विकसित किया था हेनरी रैमजे ने, और इन्हीं के ही टाइम में इस स्कूल की स्थापना हुई थी बिरला, जिसको आज बिरला स्कूल के नाम से जाना जाता है, उसी स्कूल की क्या हुई थी? स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अल्मोड़ा बामोरी मार्ग का सर्वेक्षण कार्य कब शुरू हुआ था? 1850 में हुआ था, 1851 में हुआ था, अठारह सौ बावन में हुआ था या अठारह सौ तिरपन में हुआ था? तो अल्मोड़ा बामोरी मार्ग का सर्वेक्षण हुआ था 1850 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लूसिंगटन के बाद कौन कमिश्नर बने थे? हैलिट वैटन, लूसिंगटन, मॉजले स्मिथ या जॉर्ज गोवन? तो लूसिंगटन के बाद कमिश्नर बनने वाले व्यक्ति थे हैलिट वैटन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लूसिंगटन का कार्यकाल कितने से कितने वर्षों तक था? तो लूसिंगटन ने 1838 से 1848 तक शासन किया था, या अठारह सौ उनतालीस से अठारह सौ उनचास तक, या 1840 से 1850 तक, या 1841 से 1851 तक। तो लूसिंगटन का कार्यकाल हुआ था अठारह सौ अड़तालीस से अठारह सौ अड़तीस से 1848 तक। और ये वही कमिश्नर है जो अपने शासनकाल में, इनके ही शासनकाल में इनकी क्या हुई थी? मृत्यु, मृत्यु हुई थी। इन्होंने लगभग दस वर्षों तक, इन्होंने लगभग दस वर्षों तक कुमाऊं में अपनी सेवा दी थी। ट्रेल ने सरकारी उपयोग हेतु थापला भूमि को आरक्षित कब किया था? 1826 में, 1825 में, 1827 में या 1829 में? तो ट्रेल ने सरकारी उपयोग के लिए थापला भूमि को आरक्षित किया था 1826 में आरक्षित किया था। वन विभाग के प्रथम महानिरीक्षक कौन थे? डिट्रिस बैंड्रिस, मॉसले स्मिथ या जॉर्ज गोवन? तो इनमें से कौन थे वन विभाग के प्रथम महानिदेशक? तो वन विभाग के प्रथम महानिदेशक थे डिट्रिस बैंड्रिस, जो कि प्रबंधक वैज्ञानिक के आधार पर जिन्होंने वन विभाग को बांटा था।
और वन विभाग के प्रथम ट्रेजियर कौन थे? यह क्वेश्चन हमने ऊपर भी किया था। प्रथम ट्रेजर कौन थे? तो यह थे हमारे प्रथम ट्रेजर कौन थे? ये थे ट्रेल। तो दोनों क्वेश्चनों में फ़र्क है। वन विभाग के प्रथम महानिरीक्षक कौन थे? यह हैं डिट्रिस बैंड्रिस। और प्रथम ट्रेजर कौन थे? तो ये थे ट्रेल थे। फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? पी वैडम, लूसिंगटन, मॉजले स्मिथ या जॉर्ज गोवन। तो फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? पी वैडन, पी वैडम थे। और पी वैडन के टाइम ही, पी वैडन के टाइम ही एक बहुत अच्छा काम हुआ था। पी वैडन के टाइम जो हमारी कुली बेगार प्रथा थी, कुली बेगार, कुली बेगार प्रथा को क्या किया था? समाप्त किया था 1921 में। कौन सी नदी में सारे रजिस्टर को बहा दिया था? सरयू नदी में। और लगभग कितने, कितने आदमी थे? चालीस हजार के आसपास। ठीक है, तो फॉरेस्ट ग्रीवेंस कमेटी के अध्यक्ष थे पी वैडम। और पी वैडम के टाइम में सबसे जो कुप्रथा थी कुमाऊं में, उसको समाप्त किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिहरी राज्य में टीका विधान कब पारित हुआ था? 1943 में, 1944 में, 1945 में या 1946 में? तो टिहरी राज्य में टीका विधान पारित हुआ था 1943 में पारित हुआ था। टिहरी राज्य में भूमि कर नगद राशि कितनी ली जाती थी? टिहरी राज्य में भूमि कर नगद राशि ली जाती थी सत्रह oblique eight, sorry seven oblique eight, seven oblique nine, इन दोनों में से आंसर हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सेवन ऑब्लिक एट इसका आंसर हो जाएगा। मतलब सात बटे आठ टिहरी राज्य में भूमि कर की नगद राशि ली जाती थी जो भूमि किया करते थे। चंद काल में भूदासों को क्या कहा जाता था? तो चंद काल में भूदासों को कहते थे, क्या कहते थे? कैनी कहा करते थे। किसने कत्यूर की नाली को पैमाना मानकर भूमि बंदोबस्त किया था? जॉन बिकेट 1872 में, लूसिंगटन, मॉजले स्मिथ या जॉर्ज गोवन। तो कत्यूरी नाली को पैमाना मानकर जिन्होंने भूमि बंदोबस्त किया था, इसको कत्यूरी नाली को पैमाना मानकर जिन्होंने भूमि बंदोबस्त किया था वो कौन थे? जॉन बेकेट। और पहली बार भूमि बंदोबस्त कब हुआ था? 1872 में ही हुआ था।
ब्रिटिश कुमाऊं में ब्रिटिश कुमाऊं में ब्रिटिश शासन की आधारशिला किसने रखी थी? ट्रेल ने रखी थी, लुसिंगटन ने रखी थी, या मॉजले स्मिथ ने रखी थी, या जॉर्ज गोबन ने रखी थी? तो ब्रिटिश कुमाऊं में ब्रिटिश शासन की आधारशिला रखने वाले पहले हमारे कमिश्नर थे ट्रेल थे, जो कि जुलाई 1817 से, यह डेट बहुत इंपॉर्टेंट है, 1817 से अक्टूबर 1835 तक इन्होंने क्या किया था? शासन किया था। और लगभग कितने वर्षों तक किया था? लगभग कितने वर्षों तक इन्होंने शासन किया था? 1835 से 1800 कितना 17 तक, लगभग 18 वर्षों तक इन्होंने क्या था? शासन किया था कुमाऊं। डबल लॉक व्यवस्था किसने लागू की थी? ट्रेल ने 1824 में, लुसिंगटन ने, या मॉजले स्मिथ ने, या जॉर्ज गोवन ने? पहले हम ये समझते हैं कि डबल लॉक व्यवस्था थी क्या। देखो डबल लॉक व्यवस्था में क्या होता था, जो हमारा जो हमारी मतलब तिजोरी बोल सकते हैं, डबल लॉक व्यवस्था में जिसमें सरकार अपने पैसे रखती थी, जो उनका खजाना हुआ करता था, उनकी दो चाबी हुआ करती थी, दो चाबी होती थी। उनमें से एक चाबी रखता था कौन? कलेक्टर। एक चाबी उस टाइम भी कलेक्टर का पद हुआ करता था, तो एक चाबी कलेक्टर के पास होती थी और दूसरी चाबी किसके पास होती थी? जो वहाँ का ट्रेजरी था, ट्रेजरी के पास दूसरी चाबी हुआ करती थी। तो डबल लॉक व्यवस्था किसने लागू की थी? यह लागू की थी ट्रेल ने 1824 में। इनके सन बहुत इंपॉर्टेंट है, 1824 में लागू की थी। गोबान के बाद कुमाऊं कमिश्नर कौन बना? टॉमस लुशिंगटन या लुशिंगटन, मॉजले स्मिथ या जॉर्ज गोबन? तो गोबान के बाद कुमाऊं कमिश्नर बना था टॉमस लुशिंगटन। आपको जितने भी कमिश्नर हैं उनका सीरीज आपको जरूर याद रखना पड़ेगा, पेपर में कहीं ना कहीं से एक आध क्वेश्चन बन जाता है। कुमाऊं में किसके शासनकाल को स्वर्णिम युग माना जाता है? बैटन के, लुशिंगटन के, मॉजले स्मिथ के या जॉर्ज गोबन के? तो कुमाऊं का स्वर्णिम युग किसको कहा जाता है? यह कहा जाता है बैटन के शासनकाल को कहा जाता है। तराई इम्प्रूवमेंट फंड की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ अठारह सौ तिरासी में, अठारह सौ चौरासी में, अठारह सौ पिचासी में या अठारह सौ छियासी में? तो तराई इम्प्रूवमेंट फंड की स्थापना हुई थी अठारह सौ तिरासी में। और यह और यह इम्प्रूवमेंट फंड की स्थापना इसलिए की गई थी क्योंकि उस समय तराई में तराई में कोई बसना नहीं चाहता था। तराई में इसलिए कोई बसना नहीं चाहता था क्योंकि उस टाइम क्या हो, उस टाइम डेंगू और मलेरिया जो बीमारियां हुआ करती थी वो जो वो बहुत ज़्यादा।
फैलती थी। तो उस समय इन बीमारियों के डर से कोई तराई में नहीं बसना चाहता था, तभी तराई इम्प्रूवमेंट फंड की स्थापना की गई थी। और तराई में तराई में रहने वाली सबसे पहली जनजाति कौन सी है? सबसे पहली शेडो ट्राइब कौन सी है? वह कौन सी है? थारू जाति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है और आज का आखिरी क्वेश्चन है, कुमाऊं का प्रथम कमिश्नर कौन था? ई गार्डनर था, सर हेनरी रैमजे था, जी डब्ल्यू ट्रेल था और जे एच ब्रैटन था। तो कुमाऊं का प्रथम कमिश्नर कौन था? ई गार्डनर था। और इसमें एक पॉइंट छूट गया है, तराई इम्प्रूवमेंट फंड की स्थापना जो अठारह सौ तिरासी में हुई थी, उस समय कुमाऊं कमिश्नर कौन थे? तो उस समय कुमाऊं कमिश्नर थे अपने रैमजे, रैमजे थे। इन्हीं के शासनकाल में तराई इम्प्रूवमेंट फंड की स्थापना की गई थी। तो आज हमने उत्तराखंड के पाँचवें पार्ट की सीरीज को कंप्लीट किया है। जिसने इससे पहले की सीरीज नहीं देखी है वो हमारी प्लेलिस्ट में जाके ज़रूर वॉच कर लें। अगर आपको हमारे वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना, लाइक करना एंड सब्सक्राइब करना।